हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल Chand Canteen में। आज हम बनाएंगे आटे और शक्कर के मीठे गुलगुले। यह बहुत ही स्वादिष्ट, सॉफ्ट, स्पंजी और ऊपर से क्रिस्पी होता है। इसे बनाना बहुत ही आसान है। शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए हम एक कटोरा शक्कर लिए हैं, उसमें हम शक्कर के बराबर पानी डालेंगे और इसे अच्छी तरह से हम चम्मच से चलाते हुए गला लेंगे। आप चाहे तो इसे गैस पर डाल करके इसे गर्म करके इसे गला सकते हैं। अब हम इसे छान लेंगे। अब हम इसे छान लेंगे, जो कि इसमें जो भी गंदगी वगैरह हो सभी छानने से निकल जाएगा। एक बाउल लेंगे हम, उसमें हम एक कप आटा लेंगे। गुलगुले बनाने के लिए हम एक कप गेहूं का आटा लिए हैं। अब इसमें हम एक चम्मच सौंफ डालेंगे और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। वो जो शक्कर हम गला के रखे हुए उस पानी को इसमें हम डालते जाएंगे और इसका घोल तैयार करेंगे। और ज़्यादा ना मोटा घोल तैयार करना है ना ज़्यादा पतला घोल तैयार करना है, जो कि हाथ से अच्छी तरह से बरी के जैसा बन जाए उस तरह से इसका घोल तैयार करना है। घोल तैयार हो जाने के बाद हम इसमें टीस्पून की एक चौथाई मीठा सोडा डालेंगे और इसमें हल्का सा पानी डाल करके इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। हमारा वेटर ऐसा ही होना चाहिए, ना ज़्यादा मोटा ना ज़्यादा पतला। और इसे हम कम से कम पाँच से दस मिनट के लिए सेट होने के लिए हम इसे ढक के रख देंगे। अब हम छानने का प्रोसेस तैयार करते हैं। इसे छानने के लिए हम चम्मच लिए हैं। हल्का हल्का पानी में चम्मच को डुबोते हुए अपना वेटर को चम्मच से हल्का हल्का लेते हुए इसमें हम डालेंगे। आप अपने हाथों की सहायता से भी उसी तरह से कर सकते हैं। हल्का हल्का पानी लेते हुए आप इसमें बरी की तरह डाल सकते हैं और ये इस डालते के साथ ये ऊपर आने लगता है और ये अपने आप ये पलटना स्टार्ट हो जाता है। डालते डालते ये ऊपर आ जाएगा, तब ये बिल्कुल परफेक्ट आपका डो बन के तैयार हो गया। अब इसे हल्का हल्का इसी तरह से चलाते रहेंगे और मीडियम फ्लेम में ही इसे हम छानेंगे और ये तुरंत बन जाता है। इसे बनने में भी कोई लेट नहीं लगता है। देखिए कितना सुंदर इसका कलर आ गया, क्योंकि हम शक्कर से बना रहे हैं इसीलिए इसका इस तरह से कलर आएगा ही। अगर आप चीनी से बना रहे हैं तो इसका कलर हल्का सा वाइट आएगा। देखिए कितना सुंदर कलर हमारा लग रहा है। ये शक्कर से बना है और ये हेल्दी है, पौष्टिक है, शक्कर और गेहूं के आटे से बना है, इसलिए ये बिल्कुल हेल्दी और पौष्टिक बनकर तैयार हो गया। देखिए कितना सुंदर Gulgula बन गया। ये अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट, बिल्कुल सॉफ्ट स्पंजी है और ऊपर से बिल्कुल क्रिस्पी है। ये खाने में बहुत स्वादिष्ट रहेगा। आप इसको किसी समय भी बना के खा सकते हैं। ना इसमें ज़्यादा समय लगता है, ना ज़्यादा मेहनत लगता है, ना ज़्यादा सामान लगता है। इसे बनाने में बिल्कुल आसान है और खाने में भी बहुत अच्छा। देख लीजिए कितना सुंदर अंदर में बिल्कुल स्पंजी।